गुड मॉर्निंग आप सबको। सुबह का टाइम है और ये है सुबह का नज़ारा। तो करीबन साढ़े छः बजे के आसपास मेरा आँख खुल गया था, तो मैंने सोचा थोड़ा सा मॉर्निंग वॉक जाऊँ। तो मॉर्निंग वॉक से पहले मैं ये अपने चारों तरफ ये गार्डन का व्यू आपको थोड़ा बहुत दिखाता हूँ और उसके बाद चलेंगे मॉर्निंग वॉक। और उसी के बीच में ये एक वाटर फाउंटेन है और यहाँ पे बहुत सारे मछलियाँ हैं। तो ये अभी ऐसे खेल रहे हैं, मुझे बहुत अच्छा लगा, तो थोड़े टाइम में इनके पास ऐसे खड़ा हो गया। तो चलिए निकलते हैं वॉक के लिए। तो ये देख लीजिए सुबह का सूरज देवता, लेकिन बादल के बीच में। ये रास्ता काफ़ी सुनसान है, सिर्फ अभी मॉर्निंग का नहीं है, पूरी दिन भर काफ़ी सुनसान ही रहता है। और जो पीसफुल या जिसको बहुत शांत माहौल चाहिए तो I think ये जगह आपके लिए है। हालांकि मुझे भी शांत माहौल बहुत पसंद है। तो ऐसे ही मैं चलते चलते काफ़ी रास्ता चल के मतलब मॉर्निंग वॉक चला गया और मैं ये नज़ारे का भरपूर आनंद उठाया, क्योंकि मुझे एक्चुअली ऐसा जगह बहुत पसंद है, ना कोई शोर शराबा।
A few moments later.
तो चलते चलते मैं आके बीच पे पहुंच चुका हूं और बीच का नज़ारे के बारे में मैं क्या बताऊं वो आप सबको पता है। इतना शांत और इतना पीसफुल जगह कि सारे टेंशन यहीं पे दूर हो जाता है। तो पूरी टाइम तो बीच पे नहीं गुजार सकते, तो अभी मैं निकला घर के तरफ, क्योंकि बाकी बहुत सारे काम अभी बाकी है।
तो हाय, गुड मॉर्निंग और नमस्कार। तो अभी सुबह का नौ बज चुका है। आ, तो आपने जैसे कि देखा मैं सुबह उठ के थोड़ा बहुत मॉर्निंग वॉक गया था, तो मॉर्निंग वॉक का क्लिप भी मैंने दिखाया। और आज भी मैं बीच के तरफ ही गया था, क्योंकि मैं जहाँ पे रहता हूँ उससे बहुत पास है। I think एक किलोमीटर के आसपास बीच है, तो उधर ही गया था वॉक के लिए। मुझे काफ़ी मज़ा आया और फिर घूम फिर के घूमते घूमते मैं घर आते आते करीबन छः साढ़े छः किलोमीटर हो गया। आने के बाद मैं थोड़ा सा कपड़ा वगैरह साफ किया, नहा लिया, वो सारे काम ख़त्म हो गया। और यहाँ पे झाड़ू पोछा का कोई झंझट नहीं है क्योंकि हमारा यहाँ पे हाउसकीपिंग है तो वो सारे काम करते हैं। और कल का कुछ खाना था, यानी कि रात का मैंने रात को खिचड़ी भी बनाया था और और मेरे लिए खाना भी आया था, तो इसीलिए मैं वही खिचड़ी को थोड़ा सा खा लूँगा। मैं देखूँगा अगर भूख रहा तो कुछ तो बनाऊँगा, तो वही बात है। और आज मेरा छुट्टी है, मुझे इतना कुछ काम नहीं है, फुल फ्री हूँ। और मुझे वो ट्रैवल का एग्जर्शन अभी भी थोड़ा बहुत है, तो ठीक है आज मैं थोड़ा सा रेस्ट कर लूँगा। तो चलिए मैं आगे आगे जो भी करूँगा आपको दिखाते जाऊँगा।
तो मेरा सबसे पसंदीदा खाना यही है, यानी कि खिचड़ी।
झूठ बोल रहा है।
मुझे अगर पूरे 24 घंटा भी खिचड़ी दिया जाए खाने के लिए तो मैं आराम से खा सकता हूँ, मेरा फेवरेट है। तो साथ ही साथ यहाँ पे मैं मूंग दाल बिठा चुका हूँ, यानी कि मैं लंच बना रहा हूँ चावल और मूंग दाल। तो यहाँ पे मूंग दाल अभी मेरा अभी बॉयल हो रहा है। तो यहाँ पे मैंने रखा है थोड़ा सा चावल जिसको मैं बनाऊँगा स्टीम राइस, और उसके साथ मैं यहाँ पे टमाटर को काट के रखा है जो कि दाल में ऐड करूँगा। तो ये है, अब ये टमाटर को मैं दाल में ऐड कर लूँगा और इसे अच्छे से उबाल दूँगा। तो थोड़ी टाइम के बाद दाल हो जाएगा तो मैं टेम्परिंग दे दूँगा। और यहाँ पे कुछ बर्तन पड़ा था तो मैं अभी ये बर्तन को अभी साफ़ कर रहा हूँ। तो अब मेरा सारे बर्तन साफ़ हो चुका है और ये सिस्टम मुझे अच्छा लगा। ये जो रैक है यहाँ पे सारे मैं बर्तन वगैरह को यहाँ पे रखा और पानी भी नीचे ड्रेन हो जाता है और जो टैप है उसके ऊपर है, तो अच्छा है ये सिस्टम। और यहाँ पे मैंने बिठाया हूँ दाल, तो यहाँ पे खाना बनाना चालू है और ये बर्तन वगैरह सब साफ़ हो गया था। और यहाँ पे है चावल, तो मैंने सोचा चावल बिठाने से पहले थोड़ा सा उसको अच्छे से धो के भिगो देता हूँ, तो चावल जल्दी बन के तैयार हो जाएगा। अभी इसे यहाँ पे रख दूँगा। और बातों बातों में ये यहाँ पे मेरा दाल भी बन के तैयार हो चुका था, तो मैंने दाल को ढक्कन दे के रख लूँगा। और मैंने चावल को पानी के साथ वो कढ़ाई में रख चुका हूँ, तो अभी इसको इंडक्शन में बिठा दूँगा और ये करीबन 10 से 15 मिनट में मेरा चावल भी बन के तैयार हो जाएगा।
तो इसी के बीच में मैं कपड़ा लेके, क्योंकि मुझे साफ़ सुथरा बहुत पसंद है, तो वही चारों तरफ साफ़ कर रहा हूँ।
One hour later.
तो आ, मेरा रूम काफ़ी गंदा था, तो मैंने सोचा आज मैं खुद ही रूम साफ़ करता हूँ, इसीलिए मैं हाउसकीपिंग से ये मॉप मंगा के मैं खुद ही ये रूम को मतलब वेट मॉप कर रहा हूँ। अच्छा लगता है। तो काम ख़त्म हो चुका है और ये है आज का मेरा खाना। कल का थोड़ा खिचड़ी बचा था, स्टीम राइस, दाल और आम, काफ़ी स्वादिष्ट। शाम का टाइम है तो मैं अभी दोबारा निकला हूँ थोड़ा वॉक के लिए। काफ़ी पसंद है मुझे वॉक, और ये नया जगह है तो चारों तरफ देखना भी बहुत क्यूरियसिटी रहता है, लेकिन यकीन मानिए इतना सुनसान और सन्नाटा कि आपके आगे पीछे कोई नहीं। अच्छा है, लेकिन थोड़े थोड़े टाइम में अच्छा भी नहीं लगता, फिर भी कोई बात नहीं। तो वॉक ख़त्म करके मैं घर आ चुका हूँ और इन लोग के पास मैं और थोड़ा टाइम खड़ा हो चुका हूँ, क्योंकि इनको देखने से मुझे बहुत मतलब मेंटली पीस भी मिलता है और काफ़ी अच्छा भी लगता है। तो ये एक सुकून मिलता है दिल को। तो मैं इनके पास खड़े होके <laughs> थोड़ा सा इनका वही देख रहा हूँ, उसके बाद चलूँगा अपने रूम पे।
तो चलिए आज का ब्लॉग को मैं यहीं पे एंड करता हूं और मिलता हूं आप सबसे एक न्यू ब्लॉग के साथ। Hope you all enjoy your day. Until then, bye bye.